Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ पनीर और कॉर्न की ऐसी रेसिपी। ना इसमें प्याज हम डाले हुए हैं, ना हम लहसुन बन डाले हुए हैं, बट फिर भी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मतलब खाने में आपको मज़ा आ जाएगी ये रेसिपी अगर आप बनाओगे तो ऐसी सब्जी। तो इधर मैं तेल ले लेती हूँ, थोड़ा सा कम कर लूँगी, ज़्यादा लग रहा था। तो तेल हमारा गर्म हो गया है तो इसमें हम डाल देते हैं खड़े मसाले, मतलब जो खड़े वो होते हैं मसाले वो, और इधर डाल देती हैं थोड़ा सा अदरक और थोड़ा सा डाल दूँगी मिर्च, ए, तीन डाल दूँगी सूखी मिर्च, और डाल देंगे इधर हम टमाटर। तो अभी आ रहा है गणेश जी का दिन आ रहा है, और फिर उसके बाद मतलब आप बिना प्याज और टमाटर, बिना प्याज और लहसुन का बना सकते हो ये रेसिपी, बहुत ही अच्छी लगती है और घर वालों को भी आप खिलाओ, बहुत ही पसंद आएगा सबको। इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा नमक और इसको हम चला लेंगे। नमक डालने से क्या होता है, बहुत ही जल्दी हमारे जो टमाटर हैं वो पक जाते हैं, सॉफ्ट हो जाते हैं। तो हम हल्का सा ढक देते हैं। तो ये देखिए ढक दिए हैं। अब देखो आप कितना जल्दी ये मैश हो जाएगा प्याज टमाटर जो डाली हूँ मैं। तो चला देते हैं इसको अच्छे से। सॉफ्ट हो गए हैं हमारे टमाटर, ये देखिए। अब इसमें हम डाल देंगे सूखे मसाले। तो सूखे मसाले में हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा डाल दूँगी इसमें हम कसूरी मेथी और थोड़ा सा डाल देंगे इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कलर बहुत अच्छा आता है देखने में और तीखी थोड़ा कम होती है। तो इसको भी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिक्स हो गया। थोड़ा सा मैं इसमें पानी डाल दूँगी क्योंकि सूखे मसाले डालने में थोड़ा सा जलने लगता है। तो पानी डालने से क्या होता है कि हमारा मसाला भून जाता है अच्छे से और ये जलता भी नहीं है। तो ये देखिए इतना पानी हम डाल दिए हैं। अब इसको मिक्स कर लेते हैं और इसको अब हम ठंडा होने देंगे। थोड़ा सा मिक्स करने के बाद गैस को इधर थोड़ा सा तेज कर दी मैं। तो बस इसको हम रख देंगे साइड में ठंडा होने के लिए। फिर हम इसको पीसेंगे, बारीक पेस्ट करना है हमें। और इधर हम एक पैन ले लेते हैं, उसमें हम थोड़ा सा तेल और डाल देंगे, मतलब थोड़ा सा तेल डालेंगे। और उसके बाद हम डाल देते हैं थोड़ा सा इसमें बटर भी, बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है, आप ज़रूर डालना अगर आपके पास रखा होगा तो। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे थोड़ा हल्दी पाउडर, थोड़ा कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा सा डाल दूँगी इसमें हम कसूरी मेथी।
और इसको मिक्स कर लेते हैं। और गैस को इधर आप धीमा कर देना जिससे मसाला जले नहीं, क्योंकि सूखे मसाले क्या होते हैं, बहुत ही जल्दी जलने लगते हैं। तो ये देखिए मसाला हमारा अच्छा सा भुन गया है, खुशबू आ रही बहुत ही अच्छे से। तो इसमें हम पनीर डाल देंगे। तो ये घर का पनीर है मतलब बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है तो इसको हम ज़्यादा नहीं मिक्स करेंगे वरना ये टूट जाएँगे। तो ये देखिए डाल के इसको हम थोड़ा सा ऐसे मिक्स की हूँ मैं, ज़्यादा नहीं की हूँ। और ये जो हम मसाला लिए थे ना, मैं टमाटर वाला, उसको भी हम पीस लेते हैं, ठंडा हो गया था। तो बस हल्के हाथ से ऐसे हम चला देंगे। थोड़ा सा स्पून लेके मैं चला देती हूँ, ऐसा पलट देती हूँ पनीर को। तो अगर आप मार्केट की पनीर लोगे तो आपका वो टाइट रहता है पनीर मतलब बहुत ही अच्छे से आप मिक्स कर सकते हो उसको। बट ये पनीर बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट था तो मैं इसको ज़्यादा मिक्स नहीं की हूँ। और इधर हम जो पेस्ट पीसे हुए थे टमाटर वाला, वो भी डाल देंगे। और इसमें हम पानी डाल के थोड़ा सा, जिससे हमारा मसाला वेस्ट नहीं हो एक भी, वो भी डाल दी थी मैं मिक्स करके। इसको हम मिक्स कर लेते हैं ऐसे हल्के हाथ से। तो आप देख रहे हो कितनी अच्छी ग्रेवी दिख रही है और बहुत ही झटपट ये रेसिपी बन जाती है। मतलब कोई ताम झाम या मतलब बहुत ही ज़्यादा भुनाई करने की ज़रूरत नहीं है आपको। इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी। मुझे आ, मतलब ये उबले हुए हम इधर कॉर्न डाले हैं और हल्का सा हम पानी डाल दिए हैं और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा दही। तो इधर मैं भुने मतलब उबले हुए कॉर्न इसलिए लिए हूँ क्योंकि हमारी सब्ज़ी बहुत ही झटपट बनने वाली है। ज़्यादा इसको हमें चलाना नहीं है मतलब पकाना नहीं है क्योंकि ऑलरेडी पकी हुई थी इसलिए। और जो कॉर्न हम पकाए हुए थे, उबाले हुए थे, वही पानी मैं डाल दी हूँ इसमें। तो बहुत ही जल्दी ये सब्ज़ी हमारी रेडी हो गई है। तो बस इसको हम थोड़ा सा ढक देते हैं, उबाल आने देंगे। तो ये देखिए उबाल आ गई है सब्ज़ी में। आप देख रहे हो कितना टेस्टी हमारी सब्ज़ी दिख रही है और कॉर्न भी पके हुए थे तो ज़्यादा हमें पकाने की ज़रूरत थी नहीं। और इधर मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा धनिया और गरम मसाला और गैस को इधर हम बंद कर दिए हैं और हल्का सा हम ठंडा होने देंगे सब्ज़ी को। ठंडा होने के बाद थोड़ा सा ये और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। तो इसको आप रोटी के साथ या पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ खा सकते हो, बहुत ही पसंद आएगी और बच्चों को भी बहुत अच्छी लगेगी। आप टिफ़िन में भी दे सकते हो बच्चों को या बड़ों को, हस्बैंड वगैरह को भी दे सकते हो टिफ़िन में भी। तो हमारी जो सब्ज़ी है वो रेडी हो गई है। थोड़ा सा मैं आपको दिखाती हूँ स्पून से कितना अच्छी मतलब ग्रेवी आप देख रहे हो कितनी अच्छी ग्रेवी दिख रही है। मतलब बिना प्याज और बिना लहसुन के भी आप ऐसी टेस्टी सब्ज़ी बना सकते हो। तो I hope आपको पसंद आए तो आप ज़रूर लाइक करना, शेयर करना।